हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे channel life with runnu's corner पे। दोस्तों, आज हम आप लोगों के लिए बहुत ही यूनिक, बहुत ही Tasty एंड crispy pakora लेके आए हैं, जिसको हम अलग अंदाज में बनाएंगे। दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप इस पकौड़ा को एक बार अगर बनाएंगी और खाएंगी तो आपका पेट भरेगा लेकिन मन नहीं भरेगा। और साथ में इस लॉकडाउन के तहत तो आप इस पकौड़ा को ज़रूर बनाएं और अपने परिवार के साथ इसका आनंद लें। ये बहुत ही जल्दी बन जाने वाली पकौड़ा है और साथ में बहुत कम सामानों से बनने वाली ये पकौड़ा है। यहाँ पे हमने चार बंधा, दो मीडियम साइज़ का प्याज, चार हरी मिर्च और कुछ कोरिएंडर लीव लिया है। आप इसे अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार ज़्यादा या कम कर सकती हैं। सबको हमने बारीक काट लिया है। अब हम यहाँ पे एक बोल लेंगे। बोल में हम यहाँ पे बंधा डालेंगे। दोस्तों, अगर आपके घर अचानक मेहमान आ जाता है तो आप इस पकौड़ा को बना के ज़रूर उन्हें खिलाएं, क्योंकि ये बहुत कम सामानों से बनने वाला ये पकौड़ा है। और मैं गारंटी देती हूँ कि अगर आप एक बार इस पकौड़ा को अपने मेहमान को खिलाएंगी तो वो ज़रूर पूछेंगे कि ये आपने कैसे बनाया है, उन्हें इतना पसंद आएगा। तो देखिए, अब हम इसमें बंधा डाल दिए, इसमें हम प्याज डालेंगे, ये कटी हुई मिर्च को भी हम इसमें डाल देंगे, कुछ कोरिएंडर लीफ जिसको हमने पहले से काट के रखा है इसे भी हम इसमें डाल देंगे। और हम यहाँ पे अढ़ाई सौ ग्राम मैदा लेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पे आधा केजी बंधा गोश्त का ठीक हाफ मैदा यूज़ करेंगे। अब यहाँ पे हम दो बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर ले रहे हैं, साथ में डेढ़ चम्मच हम यहाँ नमक यूज़ कर रहे हैं। आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकती हैं। हाफ छोटी चम्मच हम यहाँ पे अजीनोमोटो यूज़ करेंगे। अब हम इसे पानी की सहायता से इसका बैटर तैयार करेंगे। बैटर बस हमको पकौड़ा के ही तरह बनाना है। देखिए, इस तरह से हम इस बैटर को तैयार कर लेंगे। देखिए, बैटर बिल्कुल तैयार है। पकौड़ा की तरह ही हमको बैटर बनाना है। हमने पैन पहले से गैस पे चढ़ा रखा है। अब हम इसमें कुकिंग ऑयल डालेंगे। आप घर में जो भी कुकिंग ऑयल यूज़ करती हैं आप उसे डाल सकती हैं, मस्टर्ड ऑयल नहीं यूज़ करें। देखिए, ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें पकौड़ा डालेंगे। छोटी-छोटी जिस तरह से हम पकौड़ा बनाते हैं बस उसी अंदाज में हम इस पकौड़ा को डालेंगे। दोस्तों, आप एक बार इसे बनाइए, ये काफ़ी Tasty लगता है। अगर आप एक बार बनाएंगी तो हमें आप कमेंट सेक्शन में आप लिख के ज़रूर भेजिए कि आप वाकई आपको ये Tasty लगा या नहीं। देखिए, इस तरह से हम इतना पकौड़ा इसमें डालेंगे जितना एक बार में एडजस्ट हो सके।
तो देखिए हमने इसमें पकौड़ा डाल दिया है। अब हम इसको थोड़ा सा वेट करेंगे, जैसे ये साइड से ब्राउन होने लगेगा हम इसे पलट देंगे। इसको बिल्कुल बिंदास होके आप इसे पलट सकती हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं, ये टूटने का बिल्कुल ही डर नहीं होता है, बहुत ईज़िली ये पलट जाता है। अब इसे हम अलट पलट के ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। देखिए इस तरह से हम ये पत्ती हैं जिस दिख रहा है आपको, बस इसी कलर में हमको इस पकौड़ा को बनाना है। हमें ज़्यादा नहीं ब्राउन करना है, नहीं तो वो जल जाएगा। बस आप देख सकती हैं, बस इसी कलर में हमको इस पकौड़ा को तैयार करना है। अब हम सारे पकौड़ों को एक टिश्यू पेपर में निकाल लेंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल जो भी है वो इस टिश्यू पेपर एब्जॉर्ब कर ले। बचे हुए बैटर को भी हम इसी अंदाज़ में सेम प्रोसेस के साथ पकौड़ा को तैयार कर लेंगे। देखिए ये भी पकौड़ा बिल्कुल तैयार हो चुका है, तो इसे भी हम उसी तरह से एक टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे। देखिए पकौड़ा बिल्कुल तैयार है। अब आप इसे टमाटो केचप के साथ या धनिया की चटनी के साथ आप इसका आनंद ले सकती हैं। चलिए हम आपको एक पकौड़ा तोड़ के दिखाते हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल ये अंदर से पक चुका है और साथ में ये क्रंची भी काफ़ी है। अगर आप एक बार बनाएंगी तब आपको समझ में आएगा कि वाकई ये कितना क्रंची और कितना Tasty है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 दोस्तों मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।